नमस्कार दोस्तों, आप सभी का sai repair में स्वागत है। ये वीडियो होने वाली है master cylinder के piston kit को change करने के ऊपर, और अगर आप इसे जस्ट क्लीन करके जो rebuild करना चाहते हैं तभी प्रोसेस जो बिल्कुल सेम होने वाला है। आपके पास में चाहे किसी भी ब्रांड की motorcycle हो, उसमें एक अगर फ्रंट disc brake लगी हुई है तो उसका जो piston kit है उसे change करने का जो प्रोसेस है वो बिल्कुल सेम होने वाला है। तो पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि आपको अपने master cylinder का जो ये piston kit है ये कब change करना चाहिए। मान लीजिए कि आप अपने brake lever को जो प्रेस करते हैं और ये बिल्कुल यहाँ पे हैंडल के साथ में टच होता है, और आपने जो अपना reservoir भी चेक कर लिया कि इसमें जो brake oil है वो बिल्कुल प्रॉपरली फिल है, फिर भी ये यहाँ पे हैंडल के साथ में टच हो रहा है और आपकी जो brake है वो भी नहीं लग पा रही है। तो ऐसे में इस प्रॉब्लम को हम कहते हैं कि brake जो हमारी fail हो चुकी है। तो होता क्या है कि हमारा जो ये पिस्टन रिंग में यहाँ पे आप देख सकते हैं पिस्टन है ये, इसमें यहाँ पर फ्रंट में यहाँ पे एक rubber लगी हुई है। तो ये हमारा जो rubber है ये कुछ टाइम के बाद में जो यहाँ से वियर ऑफ हो जाती है, और जब हम यहाँ पे लीवर को जो दबाते हैं तो ये आगे तो जाएगा लेकिन यहाँ पे प्रेशर क्रिएट नहीं कर पाएगा, जिसकी वजह से हमारी brake जो नहीं लग पाती है। एक तो ये कारण हो जाता है। दूसरा कारण ये होता है कि यहाँ पर आप देख सकते हैं ये लीवर के बिल्कुल यहाँ बॉटम पे यहाँ पे एक push rod लगी रहती है जो कि यहाँ पे हमारे इस पिस्टन के साथ में अटैच होती है। तो कई बार यहाँ पर जो है वो brake oil जो है वो लीक होना शुरू हो जाता है। तो वो किसी भी कारण से हो, चाहे आपकी जो motorcycle वो गिर गई हो या एक्सीडेंट में हो, हो गया हो, किसी भी कारण से हो, तो कई बार जो वो कुछ टाइम के बाद में ये जो हमारी यहाँ पे आप rubber देख रहे हैं ये यहाँ पर वियर ऑफ हो जाती है या ये डिफॉर्म हो जाती है एक्सीडेंट वगैरह होने की वजह से। तो यहाँ से क्या होता है, जब भी हम अपना लीवर दबाएंगे तो लीवर जो brake तो वर्क करेगी, लेकिन जब ये बैक आता है हमारा brake oil तो वो क्या करेगा, इस सील ये हमारी ख़राब हो गई होगी और इस सील के जो है वो यहाँ से हमारा जो ऑयल है वो पीछे की तरफ आएगा और यहाँ से लीक हो जाएगा। तो ऐसे भी केस में हमारे को जो है ये अपना piston kit जो है वो change कर लेना चाहिए। सबसे पहले आपको इस reservoir कैप को जो वो ओपन करना है, और इसे ओपन करने से पहले अगर इसके ऊपर धूल मिट्टी है तो उसे एक साफ़ कपड़े से जो क्लीन कर लें। और उसके बाद में इसके ऊपर में यहाँ पर जो दो आप देख सकते हैं स्क्रूज़ हैं, इन स्क्रूज़ को ओपन कर लेना है। इसके बाद में आपको इस कैप को जो बिल्कुल धीरे से उठा लेना है, और उससे पहले आज जो आप अपने petrol टैंक के ऊपर जो एक कपड़ा ज़रूर रख दें, ताकि इसके ऊपर अगर बाई चांस यहाँ से थोड़ा बहुत जो brake oil है वो इसे कैप को ओपन करते समय अगर स्पिल ओवर होता है तो आपका जो petrol टैंक है उसका पेंट जो वो ख़राब ना हो। और इस कैप को जो वो आप धीरे से उठा लें। तो मेरे केस में यहाँ पर जो इसका diaphragm है वो इसके साथ में ही बाहर आ जाता है। हो सकता है कि आपके केस में यहाँ पे अलग से diaphragm लग रहा है तो आपको जो उसे भी रिमूव कर लेना है। मैं इस कैप को जो अलग साइड पे रख देता हूँ। आपको जो इस reservoir को एम्प्टी करना है, जितना भी इसमें brake oil आप देख रहे हैं ये सारा आपको निकालना है। आप चाहें तो जो ब्लीडर स्क्रू है उसके ज़रिए इसे निकाल सकते हैं, और चाहें तो आप एक syringe का यूज़ करके भी इसे निकाल सकते हैं। आपको सिंपली इस syringe के ज़रिए इसे इस तरह से सक कर लेना है। ये एक बहुत ही अच्छा तरीका रहता है। और अगर आपके पास में एक syringe नहीं भी है तो आप जो है वो एक कपड़ा लेकर के इसे जो इसमें सोक कर लें जितना भी ऑयल है, और बाद में इसे जो बाहर निकाल लें। तो मैं इस syringe की मदद से इसे पहले एम्प्टी कर लेता हूँ।
और ये जो इसमें थोड़ा बहुत रह गया है, इसे आप कपड़े की मदद से जो वो सोक करके निकाल लें। इसके बाद में आपको इसकी जो brake line है उसे रिमूव करना है। आप यहाँ पे साइड पे देख सकते हैं, ये यहाँ पे एक banjo bolt लगा रहता है जो इसकी brake line को अटैच करता है इस master cylinder के साथ में। तो इसका जो ये यहाँ पे ये बोल्ट है, ये चौदह नंबर के स्पैनर की मदद से आप इसे ओपन कर पाएंगे। ये देखिए, ये मेरे पास एक चौदह नंबर का स्पैनर है, तो इसकी मदद से आपको इसे जो ओपन कर लेना है। और जब आप इसे ओपन करेंगे तो ध्यान रखें कि इसमें से थोड़ा बहुत जो वो brake oil निकलता है, तो यहाँ पे एक कपड़ा ज़रूर रखें नीचे की तरफ। तो अभी आप देख सकते हैं कि हमने जिस brake line को जो वो ओपन कर लिया है, यहाँ पे एक ये banjo bolt लगा रहता है और इसमें जो दो वाशर्स लगी रहेंगी, यहाँ पे एक फ्रंट में होगी, एक जो इसमें बैक साइड पे वॉशर होगी जो ब्रास की वॉशर्स रहती हैं। तो आपको इन वॉशर्स को जो वो संभाल के रख लेना है। और अगर आपको ये जानना है कि इसे banjo bolt क्यों कहा जाता है तो आप मुझे कमेंट में बताएं, मैं इसके ऊपर भी एक वीडियो अलग से बना दूंगा। और इसे जो आप अच्छी तरह से क्लीन कर लें, इसमें से कोई भी जो brake oil है वो ड्रिप नहीं होना चाहिए। और साथ ही में आपको जो है master cylinder के एंड पे जहाँ पे ये कनेक्ट होती है वहाँ से भी इसे थोड़ा बहुत क्लीन कर लेना है। यहाँ से भी जो brake oil है वो कई बार थोड़ा बहुत निकलता है। इसके बाद में आपको जो इस ब्रेक स्विच के ये जो दो टर्मिनल्स हैं, इन्हें यहाँ पे ये दो वायर्स लगी रहती हैं, इन्हें रिमूव कर देना है। हैंडल के ऊपर में यहाँ पे एक ब्रैकेट लगी रहती है जो हमारे इस master cylinder की असेंबली को होल्ड करके रखती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे ये दो बोल्ट लगे हुए हैं जो आठ नंबर के बोल्ट हैं, आपको इन्हें ओपन कर लेना है। अगर यहाँ पे मिरर लगा हो तो आपको मिरर पहले ओपन करना है, उसके बाद इन बोल्ट्स को ओपन करना है। तो ये देखिए हमारा जो master cylinder की असेंबली है वो पूरी तरह से बाहर निकल चुकी है। इसके बाद में आपको इस brake lever को जो ओपन करना है और इसे ओपन करने के लिए यहाँ पे एक बॉटम पे एक नट लगा होगा, उस नट को ओपन कर लेना है। मेरे केस में ये नट गायब है। और उसके बाद में इस स्क्रू हेडेड बोल्ट को ओपन कर लेना है। इस बोल्ट को ओपन करने के बाद आपका जो ये brake lever है ये बड़ी आराम से बाहर आ जाता है और यहाँ पे एक push rod लगी रहेगी, इस push rod को आपको बाहर निकाल लेना है। और ये देखिए ये रहा हमारा अंदर की तरफ में पिस्टन और ये यहाँ पे एक सर्क्लिप लगा रहता है जिसे हम लॉक भी कह देते हैं। तो इस लॉक को ओपन करना है हमें सबसे पहले। तो इस लॉक को ओपन करने के लिए एक ये स्पेशल टूल आता है, सर्क्लिप प्लायर बोल सकते हैं आप इसे। और ये देखिए इसके आगे आप देख सकते हैं यहाँ पे ये दो होल्डिंग के लिए इसे बने रहते हैं। तो इसमें यहाँ पे ये लॉक के ऊपर में भी यहाँ पर दो होल बने होंगे, आपको उसमें इसे डालना है और अंदर की तरफ को पुश करके बड़े ही आराम से इसे जो आप लॉक को बाहर निकाल सकते हैं।
ये देखिए, ये लॉक जो है बड़ी ही आराम से जो है वो ओपन हो चुका है। आपको सिंपली इस, ये देखिए यहाँ पे ये दो होल जो हैं इसमें इन्हें इस तरह से लगाना है और अंदर की तरफ को दबाना है और ये आराम से जो है वो ओपन हो जाता है। और इसके बाद में आपको इस पिस्टन को जो है वो बाहर की तरफ को निकाल लेना है। तो ये देखिए हमारा जो पुराना पिस्टन है वो बाहर आ चुका है और इसके साथ में ये एक स्प्रिंग भी लगा रहता है। तो ये देखिए जो पुराना वाला पिस्टन है इसमें इसकी जो ये रबर है थोड़ी बहुत जो है वो मेरे केस में बैक साइड वाली एक्चुअली ये थोड़ी सी जो है वो बियर ऑफ हो चुकी है। थोड़ा हल्का हल्का सा इसमें से ऑयल जो है वो बाहर निकल रहा था, इसलिए मैं इसे change कर रहा हूँ। और साथ ही में मुझे जो इसे master cylinder को जो rebuild भी करना था तो दोनों काम एक साथ ही कर रहा हूँ। अब आपको जो वो नई इसमें जो पिस्टन है, piston kit जो वो डालने से पहले इसे अच्छी तरह से क्लीन कर लेना है। तो आप इसे एक कपड़े की मदद से भी क्लीन कर सकते हैं, आप चाहें तो इसमें पेट्रोल लगा के भी इसे क्लीन कर सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड है। तो मैं इसे अच्छी तरह से क्लीन कर लेता हूँ। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने इसे जो है अच्छी तरह से क्लीन कर लिया है और आपको जो इसमें एक नया जो piston kit है वो डालना है और आपको अपनी motorcycle के अकॉर्डिंग जो एक नया piston kit ले आना है बाज़ार से। मेरे केस में ये pulsar 150 है और इसका जो piston kit है वो उसका प्राइस आप देख सकते हैं 262 इसका प्राइस है। और इस piston kit में आपको एक ग्रीस मिलती है और इसका ये न्यू लॉक मिल जाता है, न्यू स्प्रिंग, और ये रहा पिस्टन और ये यहाँ पे एक बूट और इसकी जो push rod है और इसमें एक स्प्रिंग रहता है वो भी आपको नया मिल जाता है। तो सबसे पहले आपको जो इस स्प्रिंग को लगाना है, यहाँ पे आपको बिल्कुल जो छोटी वाली साइड है वो यहाँ पे इस तरह से इसमें लगा देनी है। आपको इसे पुश करके लगाना है क्योंकि ये अपनी जगह पे पकड़ लेता है इसे अच्छी तरह से और ये अच्छी तरह से इसमें बैठ चुका है। और यहाँ पे आपको इस ग्रीस का भी यूज़ करना है, इसके अलावा और कोई भी ग्रीस नहीं यूज़ करनी है। अगर आपके पास में ग्रीस नहीं है तो आप सिंपल जो है वो brake oil का भी यूज़ कर सकते हैं। आपको जो बिल्कुल हल्की सी ग्रीस लेनी है और इसे जो है वो यहाँ पर ये जो रबर्स हैं इनके ऊपर ही अप्लाई करना है, इसके अलावा आपको और कहीं पे भी नहीं लगाना है और बहुत ज़्यादा भी नहीं लगानी है।
इससे सिर्फ ये होगा कि इन्हें लगाते समय जो है वो ये रबर जो है वो कटती नहीं है और अच्छे से लग जाती है। जो एक्स्ट्रा ग्रीस है उसे आप निकाल दें, बिल्कुल हल्की सी लगानी है। और ये जो ग्रीस रहती है ये हमारे अगर brake oil में मिक्स भी हो जाए तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। और इसके बाद में आपको सिंपली इसे जो वो इंस्टॉल कर देना है, इसे अंदर में डाल दें और बिल्कुल धीरे धीरे इसे अंदर की तरफ को पुश करें। और यहाँ पे एक स्क्रू स्क्रू ड्राइवर की मदद से आप इसे चेक भी कर लें कि ये प्रॉपरली वर्क कर रहा है या नहीं। देन इसका जो लॉक है वो लगाएंगे हम। और ये जो लॉक है ये एक तरफ से बिल्कुल फ्लैट होता है और एक तरफ से थोड़ा सा उभरा होता है। यहाँ से ये ऊपर वाली साइड पे आएगा, जो बिल्कुल फ्लैट वाली साइड है वो नीचे की तरफ आएगी, क्योंकि इसका काम ये रहता है कि इस पिस्टन को जो बाहर निकलने से रोके। तो आपको इस लॉक को इस तरह से लगाना है और यहाँ पे इस पिस्टन को जो आपको एक स्क्रू ड्राइवर की मदद से नीचे की तरफ को दबाना होता है। देन इसका जो प्लायर है उससे हम लॉक को इसकी अपनी जगह पे बैठा देंगे। आपको जो ये चेक कर लेना है कि ये जो लॉक है ये अपने ग्रुप में जाके बैठ चुका है या नहीं, क्योंकि अगर ये अपने ग्रुप में प्रॉपरली नहीं बैठा होगा तो आपका जो पिस्टन है वो वर्किंग के टाइम में एकदम से बाहर को निकल के आपका जितना भी इसमें brake oil होगा वो सारा निकल जाएगा। तो मैंने अभी चेक कर लिया है, मेरे केस में ये बिल्कुल अपनी सीट पे बैठ चुका है। ये देखिए यहाँ पे ये इसका आउटर पार्ट रहता है, यहीं पे बिल्कुल यहाँ पे एक ग्रूव बना रहता है जिसके बीच में ये सेट रहता है। ये देखिए, तो ये अच्छी तरह से बैठ चुका है और ये इसके यहाँ पर होल्डिंग के लिए बने रहते हैं, हमारा जो पिस्टन है वो बाहर ना आए। अब इसके बाद में आपको इस push rod को लगा देना है स्प्रिंग के साथ में। ज़्यादातर लोगों को मैं यहाँ पे देखा है कि इसमें ग्रीसिंग करते हैं, इसमें आपको ग्रीस लगाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। आपको सिंपली इसे इसकी जगह पे लगा देना है। ये जो बूट है ये अपनी पोजीशन पे यहाँ पे ग्रूव बना रहता है, उसमें बैठ जाता है। और जैसा कि आप अपने शुरुआत में देखा, मेरा जो brake lever है वो पूरी तरह से डैमेज हो चुका है और ये थोड़ा ये देखिए बेंड भी हो चुका है, इसीलिए मैंने एक नया brake lever लाया हुआ है और इसे मैं यहाँ पे इंस्टॉल कर दूँगा। तो आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि ये जो यहाँ पे छोटा सा खांचा बना है इसमें हमारी push rod लगती है इस तरह से, और उसके बाद में हमारा ये brake lever जो इंस्टॉल होता है कुछ इस तरह से। और इसका जो हमने यहाँ पे बोल्ट निकाला था उस बोल्ट को लगा के हम टाइट कर देंगे।
तो अभी आप चेक भी कर सकते हैं, ये देखिए काफ़ी स्मूथली वर्क कर रहा है हमारा ये न्यू पिस्टन। तो अभी मैं इसे जो वो motorcycle पे दोबारा से इंस्टॉल कर देता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ। सब कुछ असेंबल करने के बाद आपको अपने reservoir में जो न्यू brake oil जो डाल देना है। तो हमेशा एक सील्ड कंटेनर से ही अपना जो न्यू brake oil है वो डालें। तो इसे आपको फिल कर लेना है, ज़्यादा फिल नहीं करना है। और इसके बाद में इसमें से जो वो आपको एयर निकालनी है। अगर आपने भी मेरी तरह ही एक syringe लगा के इसे ऊपर से ही जो है इसका reservoir जो खाली किया था शुरुआत में, तो आपको इसमें जो है ऊपर से ही आपकी जो एयर है वो निकालनी है। और अगर आपने इसे नीचे की तरफ से जहाँ पे हमारा bleed screw लगा रहता है वहाँ से आपने इसे जो ब्लीड किया था, तो आपको जो मेरी एक ब्लीडिंग brake ब्लीडिंग के ऊपर वीडियो बनी हुई है उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, वो आप देख लें कि किस तरह से आपको जो अपनी brake bleed करके जो इसका एयर जो निकालनी है। तो अभी हम इसे जो जस्ट यहीं पे इसकी जितनी भी एयर है वो निकाल देंगे। तो आपको इसे यहाँ पे ये देखिए बिल्कुल हल्के हल्के से अपना जो ये लीवर है ये आपको दबाना है और यहाँ पे जितनी भी आपकी ये एयर होगी ये बबल के रूप में यहाँ पे निकलती रहेगी। आपको जो इस तरह से brake bleed तब तक करना है जब तक आपका जो ये brake lever है एकदम से टाइट नहीं हो जाता है। आप देख सकते हैं मेरे केस में ये एकदम से टाइट हो चुका है। और आपको अगर इसके बाद में थोड़ा बहुत अपना जो reservoir है उसे टॉपअप करने की ज़रूरत है तो आप इसे टॉपअप कर लें। और इसके बाद इसकी जो कैप है उसे लगा के इसके जो हमने स्क्रूज ओपन किए थे वो स्क्रूज टाइट कर दें। तो कुछ इस तरह से आप अपनी motorcycle में master cylinder के piston kit को जो वो change कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और ऐसे ही आगे आने वाली वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।